आज मैं बना रही हूँ नए स्टाइल से aloo keema matar, जो कि हर घर में बनता है और सबको बहुत पसंद होता है और मुझे भी पर्सनली ये बहुत पसंद है। तो आइए शुरू करते हैं आज की रेसिपी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाह के नाम से शुरू, जो बड़ा मेहरबान और नहायत ही रहम करने वाला है। तो सबसे पहले हमने कोई पतीली लेनी है, पैन लेना है, हाफ़ कप ऑयल डालना है और गर्म करने के लिए रख देना है। खड़े मसालों में यहाँ पे मेरे पास चार अदद लौंग थी, दो बड़ी इलायची थी, तीन अदद यहाँ पे मेरे पास दालचीनी की स्टिक थी और दो स्टिक मैंने जावित्री ली थी और और जायफल को मैंने ग्रेट कर लिया था, थोड़ा सा उसका पाउडर बना लिया था, ठीक है, ये डाले हैं। और मसाले मैंने खड़े ऑयल में गरम और उसके बाद यहाँ पे मैंने दो अदद प्याज को बारीक कट कर लिया था। ये मेरे पास छोटे साइज़ की प्याज थी, ठीक है, दो अदद प्याज को बारीक कट करके और ऑयल में डाल के उसको देखिए मैंने गोल्डन ब्राउन कर लिया था। उसके बाद यहाँ पे मैंने दो अदद आलूओं को छील के ऐसे क्यूब में कट कर लिए थे और ये मैंने प्याज के साथ डाल दिए हैं। इनको हमने अच्छे तरीके से भूनना है, इनको हमने क्रिस्पी करने। देखिए यहाँ पे आलूओं का आपको कलर चेंज होता हुआ नज़र आ गया होगा। तो आलू हमने इस तरीके से भूनने हैं मसाले के साथ, प्याज के साथ, ठीक है। अब हमने क्या किया है, यहाँ पे मैंने एक पाव keema लिया था, keema डाला है और कीमे को भी हमने आलू और प्याज के साथ अच्छे तरीके से भूनना है। अच्छा, हमने आलू जो पहले डाल दिए ना, इससे क्या होगा, हमारे आलूओं में एक बहुत मज़ेदार सा फ्लेवर भी आएगा और थोड़े क्रिस्पी क्रिस्पी भी आलू हमारे होंगे, ठीक है। उसके बाद यहाँ क्या किया है, मैंने दो चम्मच अदरक लहसुन का फ्रेश पेस्ट ऐड किया है और अब मैं अगेन इन सारी चीज़ों को भूनूंगी। जितना अच्छे तरीके से आप अपने सालन को भूनेंगे उतना ही अच्छा टेस्ट आपके सालन में आएगा। तो भूनना बहुत अच्छे तरीके से, देखिए यहाँ पे भूनते हुए मुझे सालन को अपने पाँच मिनट हो गए थे। अब मैंने इसमें मटर ऐड किए हैं, ठीक है। एक पाव के करीब यहाँ पे मेरे पास मटर है। मटर को भी डालने के बाद हम इसको भी पाँच मिनट तक तेज़ फ्लेम पे तमाम चीज़ों के साथ भूनेंगे। तो यहाँ देखिए आपको देखने में कितना कलरफुल लग रहा होगा और ये बन के बहुत ही मज़ेदार से तैयार होता है। अब स्पाइसेस की तरफ चलते हैं। देखिए एक चम्मच कुटी हुई मिर्चें हैं, आधा चम्मच गरम मसाला है पिसा हुआ, आधा चम्मच यहाँ पे मैंने ज़ीरा लिया था, अजवाइन है आधा चम्मच और यहाँ पे मेरे पास पिंक सॉल्ट था आधा चम्मच, आधा ही चम्मच मैंने पिसा हुआ यहाँ पे धनिया लिया था, आधा चम्मच हल्दी थी। और इन सारी चीज़ों को हम मसाले में मसाला डालेंगे और उसके बाद हम इसको अगेन चलाएंगे। और चलाने के बाद बस अब हमने क्या करना है, देखिए यहाँ पे हमने एक से दो मिनट फ्लेम यहाँ पे मैंने हाई नहीं की हुई थी, फ्लेम को मैंने मीडियम टू लो कर दिया था कि अगर हाई फ्लेम रखेंगे ना तो यहाँ पे हमारे स्पाइसेस जल जाएंगे। अब यहाँ पे देखिए चार अदद मैंने टमाटर लिए थे, रफली कट किए हैं और टमाटर इसमें डाल दिए हैं। टमाटरों को चलाने के बाद मैं ढक के मीडियम टू लो फ्लेम पे पाँच मिनट तक छोड़ दूँगी ताकि टमाटर अपना पानी भी छोड़ दें और ये अच्छे तरीके से सॉफ्ट भी हो जाएं। अभी हम इसमें पानी ऐड नहीं करेंगे।
तो मटर keema क्या होता है, बहुत तरीके से घरों में बनता है, लेकिन आपने मेरा ये जो तरीका मैं आपको बता रही हूँ, ये रेसिपी लाजमी ट्राई करनी है और इसका टेस्ट आप मुझे बताइएगा फिर कैसा टेस्ट आपको लगा। तो यहाँ देखिए पाँच मिनट बाद मैंने आपको दिखाया था टमाटर जो है सॉफ्ट हो गए थे और ये अल्हम्दुलिल्लाह देखिए घुल भी गए हैं अच्छे तरीके से। तो अब हम क्या करेंगे, अब हमने इसमें पानी ऐड करना है। अच्छा, इतनी देर से हमने आलू भी डाल दिए थे तो आलू भी हमारे ऑलमोस्ट इसमें गल चुके हैं, keema अच्छी तरीके से भुन गया है। तो हमने क्या करना है, पानी अब हमने इसमें ज़्यादा ऐड नहीं करना, एक से डेढ़ गिलास हमने इसमें पानी ऐड करना है, क्योंकि हमारे आलू भी गल चुके हैं और keema भी हमारा ऑलमोस्ट पक गया होगा, इतना हमने इसको भूना है। तो यहाँ देखिए बस मैंने आ, पानी डाला है और अब मैं क्या करूँगी, इसको ढक के गलने के लिए रख दूँगी। मटर को बस हमने थोड़ा सा गलाना है, आलू और keema तो हमारा ऑलमोस्ट डन हो चुका है। तो ये देखिए मैं आपको यहाँ पे दस मिनट बाद दिखा रही हूँ। तो अल्हम्दुलिल्लाह हमारा मज़ेदार सा आलू मटर कीमे का सालन बन के तैयार है। अच्छा, इसमें ग्रेवी आप अपने हिसाब से रख सकते हैं। मैंने थोड़ा सा इसे गाढ़ा गाढ़ा सा रखा था, मुझे थिक चाहिए था। आपने अगर इसमें ग्रेवी रखनी हो तो आप इसमें पानी और ऐड कर सकते हैं। तो यहाँ देखिए मैंने चार अदद हरी मिर्ची मोटी वाली ऐड कर दी थी, हरा धनिया फ्रेश आ, कट किया था वो इसमें डाल दिया था, और अदरक ऑप्शनल है, आप चाहें आप डाल दीजिए, लेकिन मैं अपने तमाम खानों में अदरक लाजमी ऐड करती हूँ। इससे ये होता है कि हाजमा जो होता है ना वो अच्छा हो जाता है। तो यहाँ देखिए अल्हम्दुलिल्लाह सालन हमारा रेडी हो गया था। बस इसको मैं दम पे लगा दूँगी ताकि इसका ऑयल थोड़ा सा ऊपर आ जाए। तो ये देखिए अल्हम्दुलिल्लाह पाँच मिनट बाद मैं आपको दिखा रही हूँ मज़ेदार सा हमारा aloo matar keema न्यू स्टाइल में बन के तैयार है। ये बहुत मज़ेदार सा टेस्ट में होता है। तो आपको अगर आज की मेरी ये रेसिपी पसंद आई हो तो काइंडली मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मुझे कमेंट करके लाजमी बताया करें कि आपको मेरी वीडियोस कैसी लगती हैं। मैं इंशाल्लाह आपसे मिलूंगी नेक्स्ट वीडियो में। जब तक अपना बहुत ख्याल रखिएगा और काइंडली मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके जाइएगा और मेरे चैनल को अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ लाजमी शेयर कीजिएगा। अल्लाह हाफिज़।